आज दिल्ली के आम आदमी पार्टी दिल्ली के अंदर आम आदमी पार्टी के बिधायक दल की बैठक बुलाई गई थी जिस बैठक में दिल्ली के अगले चुनाव तक मुख्य मंत्री के जिम्मेदारी सर्व सम्मती से आतिसी जी को दी गई है ये जो जिम्मेदारी दी गई है आप सब जानते हैं कि एक विसम परिस्थितियों में जिम्मेदारी देनी पड़ी है क्योंकि जिस तरह से भारती जनता पार्टी की केंदर सरकार ने पूरी भारती जनता पार्टी ने देश के मानने प्रधानमंत्री जी ने सड्यंत्र करके एजेंसियों का दुर्प्योग करके आम आदमी पार्टी को खत्म करने का दिल्ली की सरकार को देश के अंदर जिस तरह से सरकारों को तोड़ा गया उसी तरह से दिल्ली की सरकार को भी तोड़ने का जिस तरह से अवियान चलाया उन सभी अवियानों को फेल करते हुए आम आदमी पार्टी ने अपनी एक जुठता को विधायकों की एकता को सरकार की स्थिर्था को और सरकार के कामों को जारी रखा इन्होंने एक कोसिस की कि अर्विन केजरिवाल जेल के अंदर इस्तिफा दे दें और सरकार को गिराया जा सके लेकिन अर्विन केजरिवाल जी ने दिल्ली के लोगों के हितों के लिए दिल्ली के लोगों के काम को जारी रखने के लिए निड़ा लिया कि जेल के अंदर हम इस्तिफा नहीं देंगे और जेल से सरकार चलाएंगे और उदोंने सरकार चलाई लेकिन जेल से आने के बाद उन्होंने इंडरड़ा लिया कि जिस तरह से अरविंद केजरिवाल की जो सबसे बड़ी ताकत है इमानदारी की ताकत उसी इमानदारी की ताकत से अरविंद केजरिवाल जी ने दिल्ली के लोगों के लिए वो काम किया जो आज तक इतिहास में भारत के कोई राजिस सरकार नहीं कर पाई लेकिन उनके ओपर उस इमांदारी के ओपर कीच़ उचाया गया भारती जनता पार्टी की तरफ से और उसको देखते हुए दिल्ली के मुक्हमंतरी अर्विन केजरिवाल जी ने जेल से आने के बाद ये दिनड़े लिया कि देश की सुप्रीम अदालत ने हमें जेल से बाहर कर दिया है लेकिन हम जनता के अदालत में जाएंगे दिल्ली के लोग जब तक दुबारा चुन करके उन्हें अपना समर्थन नहीं देते तब तक दिल्ली का मुक्हमंतरी नहीं बनेगए आज इन परिस्थित्यों में जब उन्होंने अपना इश्टिफा देने का नेड़े लिया आज विधायक दल की बैठक हुई विधायक दल की बैठक में सरोसमती सी निड़े हुआ है कि अगले चुनाओ तक हम चाहते हैं कि ये चुनाओ अक्टूबर नॉम्बर में कराए जाए जल्द से जल्द कराए जाए जब तक चुनाओ नहीं होता है अरविंद केज निवाल जी को प्रचंड पहुमत से जनता दिल्ली का मुख्यमंत्री नहीं बनाती है तब तक के लिए आतिसी जी को दिल्ली के मुख्यमंत्री के रूप में जिम्मेदारी निभाने के लिए तस्ताओ सरोसमती से पारित हुआ है आतिसी जी को दो जिम्मेदारी मुख्य तोर पर सभी विधायकों की तरफ से दी गई पहला कि दिल्ली के दो करोण लोगों के साथ मिल करके भाजपा के सारे रुकाउटों के बाउजोद हम काम जारी रखेंगे और दूसरा भारती जनता पार्टी अरविंद केजरिवाल के नित्रुत में दिल्ली के लोगों को जितने काम किये गए उन सब को रोकना चाती है फिरी बिजली रोकना चाती है फिरी पानी रोकना चाती है इस्कूलों को खराब करना चाती है महला के लिक बंद करना चाती है महलाओं की यातरा को रोकना चाती है बुजर्गों की तिर्थ यातरा को रोकना चाती है अभी हमने देखा बुजर्गों की पेंसन रोक दिया पांच माईने तक दूसरी जो जिम्मेदारी उनको दी गई है कि भारती जनता पार्टी के सारे सर्यंत्रों को जो दिल्ली के जनता के काम को रोपने की है उसकी रक्षा करना है हमें कल भी इस भाजपा के सर्यंत्र से हम लड़ रहे थे और इसलिए नए मुख्यमंत्री के जिम्मेदारी है संघर्स को जारी रखना भाजपा के नेताओं से भाजपा की सरकार से भाजपा के सर्यंत्रों से दिल्ली के जंता के कामों को सुरक्षित रखना उसकी रक्षा करना इन दो जिम्मेदारियों को ले करके नई सरकार का गठन होगा साथे चार बजे मुक्हमंत्री जी अपना इस्तिफा देने के लिए उप राजिपाल के पास जाएंगे और उसके बाद नई सरकार बनाने की दावेदारी विधायत मंडल दल की तरब से प्रस्तुत की जाएगे पहले मुख्यमंत्री जी अपना इस्तिफा देंगे और उसके बाद जो विधान मंडल दल का जो प्रस्ताव है नेता चुनने का वो दावेदारी का प्रस्ताव रखाएंगे जब अर्विन जी दौरान देने के साथ ही में आधिशी जी का नाम का भी प्रस्ता देंगे और इस्तिफा देने के बाद जो नई सरकार गठन की दावेदारी है वो भी प्रस्तूत की जाएगी जहां तक नए मंदल की बात है उसके बाद जो है पार्टी बैठ करके उसके लिए निड़े लेगे अभी आज जो विधायक दल का नेता चुना गया है उस दावेदारी को उस प्राजेपाल के पास प्रस्तूत किया जाएगा क्याबिनेट का फैसला बाद में किया जाए ठाला तल करते है इसकी खरता तोने लिपरन के लिग सवाचरकों फैसने कि भी यकाफ की स्वाच्छीिट। झाल झाल